हेलो दोस्तों, आपके पास भी इस तरह का जियो का मोबाइल है और उसमें पावर ऑन नहीं हो रहा है या स्विच ऑफ नहीं खुल रहा है, तो कैसे आप अपने घर पर ही खोल सकते हैं? बिना सर्विस सेंटर गए आप अपने घर पर ही इस मोबाइल को ठीक कर सकते हैं। तो आपको पता होगा कुछ एरर के कारण आपका मोबाइल में स्विच ऑफ नहीं ऑन हो रहा है, तो कैसे आप अपने घर पर ही ठीक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट। हेलो दोस्तों, हम आ चुके हैं हमारे मोबाइल की स्क्रीन पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर आपका लॉक नहीं खुल रहा है, तो आपको ये दोनों चाप एक साथ दबाकर यहाँ पर ये जो फुलरी वाला है उसको आपको दबा देना है। एक साथ दबाने के बाद आपको पास इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाता है। तो आप देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस खुलकर आने के बाद आपको ये दोनों चाप को आपको छोड़ देना है और उसके बाद आपको ये ऊपर वाली चाप है उसको आपको दबा देना है या नीचे वाली चाप को भी आप दबा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि इस तरह का आपके पास ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको कई सारे सिस्टम का ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सेस विथ डेटा और फैक्ट्री रिस्टार्ट, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको प्लस वाले निशान पर आपको यहाँ पर जो ये वाला रेड चाप है उसको आपको दबा देना है। तो यहाँ पर आपको दो और, और ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे, नो और यस। तो आपको सिंपल से यहाँ पर यस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और ओके पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप ओके ओके ले ये ओके नहीं लगेगा, आपको सिंपल से यहाँ पर रेड चाप दबा देनी है और उसके बाद यहाँ पर ओके इस तरह से लग गया होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह का आपका एक बार शो होगा और उसके बाद यहाँ पर आपको दिखा देगा जो डेटा है वो सारा कुछ आपको फॉर्मेटिंग हो जाएगा और आपका नए सर से आपका डेटा आ जाएगा। तो मैं आपको बता दूं कि आपको ये सॉफ्टवेयर है और फैक्ट्री रिस्टार्ट कब होगा, जब आपका मोबाइल जो कोई टेक्निकल खामी के कारण या सॉफ्टवेयर के कारण का खामी के कारण या एरर के कारण आपका मोबाइल में जो स्विच ऑन नहीं हो रहा है तभी ये वर्क करेगा। वरना आप भी भाई बोलोगे कि भाई हमारा मोबाइल तो गिर गया था या पानी में चला गया था फिर भी हमारा स्विच ऑन नहीं हो रहा था, उसी कारण मैंने ये सारा कुछ आपको जो आपने बताया वो मैंने फॉलो किया, बट वो कुछ काम का नहीं आया और आपका वर्क नहीं कर रहा है, वो काम नहीं कर रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि ये सारा कुछ सिस्टम कब आ-, काम करेगा, जब आपका मोबाइल में कुछ नहीं हुआ होगा और आपका जो टेक्निकली खामी या अपने सॉफ्टवेयर का खामी के कारण ही आपका स्विच ऑफ नहीं खुल रहा होगा, तभी आपका ये सारा कुछ वर्क करेगा। बट आपको एक बार ट्राई कर लीजिएगा क्योंकि ये जो इससे आपका मोबाइल जो ऑन हो जाता है तो हो भी जाएगा। तो सिंपल से यहाँ पर आपको अब आपको यहाँ पर जो ये रिबूट your system now, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारा जो मोबाइल है वो अब यहाँ पर पावर ऑफ होगा और यहाँ पर ऑन होना शुरू हो जाएगा। जो आप देख सकते हैं आपके मोबाइल के हमारे जो मोबाइल के कैमरे के सामने ही आपको यहाँ पर मैं दिखाता हूँ कि इस तरह से आपको करने से आपका मोबाइल रिस्टार्ट होकर आपका मोबाइल ऑन हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर अपना मोबाइल है वो ऑन होना शुरू हो चुका है।
तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि कुछ टेक्निकली खामी के कारण या अपने सॉफ्टवेयर के कुछ एरर के कारण आपका मोबाइल में कई बार क्या होता है कि स्विच ऑन नहीं हो रहा है, उसी कारण आपका मोबाइल में स्विच ऑन होता ही नहीं है। मेरे इस ये मेरा पापा का मोबाइल है और उसमें भी ऐसे ही खामी आ रही थी, इसी कारण मैंने ऐसे किया तो ये मेरा ठीक हो चुका। इसलिए मैंने भी सोचा कि आप लोगों को भी बता दूं कि इस तरह से आप भी कर सकते हैं और आपका मोबाइल जो जियो का मोबाइल है उसको आप ऑन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो ये स्विच ऑफ है वो अब खुल गया है, बट थोड़ी वेट करना होगा क्योंकि आपको पता होगा कि जो सॉफ्टवेयर है वो फैक्ट्री रिस्टार्ट हमने की है, तो इसके कारण हमारा जो ये सारा कुछ सिस्टम है वो पहले जब हमने नया मोबाइल लिया था तब जाकर जैसा आया था वो सारा कुछ यहाँ पर आ जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर अब आपको यहाँ पर सारा कुछ सेटअप कर देना है। तो सिंपल से मैं यहाँ पर सेटअप कर देता हूँ। यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, यस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर अलाउ पर आपको क्लिक कर देना और नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना और एक्सपर्ट पर आपको क्लिक कर देना। तो यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको स्किप कर देना है और यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है और यहाँ पर सारा कुछ आपको बता देगा कि इस तरह के आपको प्रोसेस है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा कुछ आपको यहाँ पर देगा, दिखाई देगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो मोबाइल है वो फैक्ट्री रजिस्टर होकर यहाँ पर ऑन हो चुका है। तो इस तरह से बड़ी आसान तरीके से।
तो हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो मोबाइल है, जो जियो का मोबाइल है वो ऑन हो चुका है। तो इस तरह से आप फैक्ट्री रिस्टार्ट करके आप अपने मोबाइल को सही कर सकते हैं और ठीक भी कर सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो कैसा लगा वो हमें कमेंट करके जरूर बताइए और आपको ऐसे ही वीडियो देखनी है और आपको ये इस वीडियो से आपको मदद हुई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूले। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय और जय हिंद।